बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel Alisha designing. आज मैं आप लोगों को एक बहुत ही खूबसूरत सा trouser design बनाना सिखाऊंगी। तो यहाँ पे इसकी मैंने cutting कर ली है, ऊपर से ढाई इंच फोल्डिंग के बाद, लेफे की फोल्डिंग के बाद नीचे तक मैंने सैंतीस इंच तैयार लेनी है इसकी लेंथ। अब नीचे से इसकी फोल्डिंग के लिए कोई भी एक्स्ट्रा कपड़ा मैंने यहाँ पे नहीं लिया। अगर आपको इसकी cutting की video चाहिए तो link मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मेरा जो poncha मैंने तैयार लेना है वो मैं यहाँ पे साढ़े छः इंच लूँगी। आठ इंच मैंने लिया है, डेढ़ इंच जो मैंने एक्स्ट्रा लिया है वो अंदर सिलाई में चला जाएगा। अब यहाँ पे मैंने ये एक पेपर लिया है, इसको बिल्कुल poncha के ऊपर रखूँगी। ये मैंने डबल लिया है <clears throat> दोनों poncha के लिए। इस तरह से रख के ये वाले जो सेंटर वाली साइड है यहाँ पे मैं साढ़े सात इंच तक निशान लगाऊंगी। आप चाहें तो इसको अगर थोड़ा सा छोटा करना चाहते हैं तो छोटा भी कर सकते हैं। और जो दूसरी जिस साइड से हमने सिलाई लगानी है उस साइड से मैं साढ़े तीन इंच पे निशान लगाऊंगी। अब यहाँ पे ये वाले जो मैंने साढ़े सात और साढ़े तीन इंच पे निशान लगाया है यहाँ पे इस तरह से तिरछी लाइन ड्रॉ कर लूँगी, क्योंकि मैंने अपना डिज़ाइन इस तरह से बनाना है। अब ये वाला जो मैंने निशान लगाया है यहाँ से इस पेपर की cutting कर लूँगी। तो यहाँ पे आप देखें दोनों साइड की मैंने इकट्ठी cutting की थी। अब जब मैं इस पर डिज़ाइन बनाऊंगी तो दोनों साइड पे बिल्कुल एक जैसा डिज़ाइन आएगा। अब यहाँ पे मैंने तिरछे निशान लगाने हैं, एक एक इंच का गैप छोड़ के मैं यहाँ पे निशान लगाऊंगी। तो यहाँ पे आप देखिए पेपर की इस साइड पे मैंने तिरछे निशान लगा लिए हैं। अब इसकी दूसरी मुखालिफ साइड पे भी मैं इसी तरह से एक एक इंच का गैप छोड़ के यहाँ पे तिरछे निशान लगा लूँगी। तो यहाँ पे आप देखिए मैंने सारे निशान लगा लिए हैं, एक एक इंच का गैप छोड़ के ये निशान लगाए हैं। अब यहाँ पे मैंने ये हाफ इंच चौड़ाई में ये कपड़ा लिया है, बिल्कुल इसको बारीक मैंने जिस तरह से डोरी होती है उस तरह से फोल्ड करके ये वाले जो निशान लगाए हैं इनके ऊपर स्टिच करना है। तो अब यहाँ पे ये वाला जो हाफ इंच चौड़ाई में मैंने कपड़ा लिया था इसको दोनों साइड से फोल्ड करके इस तरह से बारीक डोरी बना लूँगी। आप इसको जितना बारीक बन, डोरी बना के यहाँ पे स्टिच करेंगे ये उतनी ही खूबसूरत लुक देगी। तो इस तरह से देखिए दोनों साइड से कपड़े को फोल्ड करके इसको बिल्कुल बारीक डोरी की तरह बना के अब मैंने पहले ये वाले जो तिरछे निशान लगाए यहाँ पे सारी सिलाइयाँ लगाऊंगी। इस तरह से देखें एक जो मैंने सिलाई लगाई थी यहाँ पे ये अटैच कर दिया है। अब ये वाली जो दूसरी मैंने लगाई है यहाँ पे भी सेम वही हाफ इंच का जो कपड़ा है उसको बिल्कुल बारीक डोरी की तरह फोल्ड करके इसके ऊपर स्टिच कर दिया। इसी तरह से जितनी भी सारी लाइन्स है यहाँ पे ये मैं लगाती जाऊँगी।
तो यहाँ पे आप देखें एक साइड की जो लाइंस थी उनके ऊपर मैंने ये वाली डोरी बना के अटैच कर ली है। अब इसकी ये वाली जो दूसरी साइड पे मैंने निशान लगाए थे यहाँ पे भी सेम वैसे ही बिल्कुल इसको बारीक डोरी की तरह फोल्ड करके स्टिच कर लूँगी सारे। तो यहाँ पे आप देखिए मैंने जितने भी निशान लगाए थे उनके ऊपर मैंने इस तरह से बारीक डोरी की तरह कपड़े को फोल्ड करके यहाँ पे स्टिच कर लिया है। अब इसके नीचे मैंने बॉटम पे डिज़ाइन बनाना है, तो ये मैंने बिल्कुल जितना मैंने poncha 8 इंच लिया था उस हिसाब से मैंने ट्राउज़र के पांचे के हिसाब से ये पेपर लिया था। अब ये वाली मैंने दो पट्टियाँ ली हैं जिनकी लंबाई मैंने अपने पांचे के हिसाब से यहाँ पे ली है और चौड़ाई मैंने 1.5 इंच ली है। अब यहाँ पे ये वाली जो पट्टियाँ हैं इनकी दोनों साइड पे एक एक इंच तक मैं निशान लगा लूँगी। एक इंच तक मैंने कपड़ा छोड़ के सेंटर में डिज़ाइन बनाना है क्योंकि ये एक इंच अंदर सिलाई में चला जाएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने ये वाले जिस कलर की मैंने डोरी अटैच की है उस कलर के मैंने यहाँ पे ये पीसेस लिए हैं 2.5 इंच चौड़ाई और 2.5 इंच लंबाई में। और इसके बाद यहाँ पे मुझे ये लूप्स चाहिए होंगी, इनकी लंबाई भी मैंने 2.5 इंच ली है। 2.5 इंच लेके इनको सिंपल डोरी बना के कटिंग कर ली है। अगर आपको डोरी बनानी नहीं आती तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। इस तरह से ये वाले जो पीसेस हैं इनको मैंने फ़ोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद इसकी साइड पे इस तरह से ये वाली डोरी अटैच करके नीचे ये बॉटम पे डिज़ाइन बनाऊंगी। तो पहले यहाँ पे ये वाले जो पीसेस हैं इनको मैं इस तरह से फोल्ड करके स्टिच कर लूँगी इस शेप में। इनको ट्रायंगल डिज़ाइन में फोल्ड करके सारे नीचे बॉटम पे मुझे जितने चाहिए उस हिसाब से मैं बना के इनको पहले सिलाई लगा लूँगी। तो यहाँ पे आप देखिए मुझे जितने चाहिए थे मैंने सारा उनको बना के स्टिच कर लिया है। अब इनके नीचे से जो एक्स्ट्रा का फैब्रिक है वो मैंने काट लिया है। तो काटने के बाद यहाँ पे ये वाली मैंने डोरियाँ भी ले ली हैं। सिंपल डोरी बना के मैंने ढाई ढाई इंच के ये लूप्स बना लिए हैं। ढाई ढाई इंच तक इनको काट लिया है। अब ये वाली जो पट्टी मैंने नीचे ली है एक इंच छोड़ूंगी जो अंदर सिलाई में जाएगा। उसके बाद सबसे पहले मैं यहाँ पे ये वाली डोरी रखूँगी। अब इसके सेंटर में ये वाला जो मैंने ट्रायंगल डिज़ाइन बनाया है इसको रखूँगी इस तरह से उल्टा करके, और इसके गिर्द बिल्कुल गोल इस तरह से डोरी को घुमा के यहाँ पे रख के स्टिच कर दूँगी। अब यहाँ पे भी सेम वैसे ही सारे जितने भी सेंटर में मैंने ये वाले लगाना है डिज़ाइन ऐसे ही सारी डोरी रखूँगी पहले, उसके बाद ये वाला ट्रायंगल डिज़ाइन और इसको डोरी को घुमा के इस तरह से यहाँ तक गोलाई में रख के सारी स्टिच करती जाऊँगी।
तो यहाँ पे आप देखें मैंने सारे डोरी और triangles वाला डिज़ाइन बना लिया है। अब यहाँ पे इसके नीचे ये वाली इतनी ही मार्जिन की डेढ़ इंच चौड़ाई की मैंने ये वाली पट्टी ली थी, इसको रखूँगी। और बिल्कुल ये वाला जो मैंने सिलाई लगाई है इसको फॉलो करते हुए इसके ऊपर आप सिलाई लगा लूँगी ताकि नीचे जो मैंने पट्टी रखी है वो इसके साथ अटैच हो जाए। तो यहाँ पे आप देखें ये मैंने पट्टी अटैच कर दी है, जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक था वो अंदर की साइड फोल्ड हो गया है। अब इसको मैं यहाँ पे इस तरह से प्रेस कर लूँगी और ये वाली जो फ्रंट नीचे वाली और ऊपर वाली पट्टी है यहाँ से भी मैं हाफ हाफ इंच अंदर की साइड कपड़े को फोल्ड कर दूँगी इस तरह से। तो यहाँ पे आप देखें मैंने इस पट्टी को प्रेस कर लिया है, देख सकते हैं यहाँ पे ऊपर वाली साइड से मैंने हाफ हाफ इंच अंदर की साइड फोल्ड करके इसको प्रेस कर लिया है। अब ये वाला जो मैंने पेपर पे डिज़ाइन बनाया था इसके नीचे बॉटम पे इसको अटैच करना है। इस तरह से इसकी लंबाई मैंने पहले ही इसके साथ नाप के ली थी। ये वाली पट्टी मैं खुली करूँगी, इसके सेंटर में ये वाला पेपर रखूँगी। इस तरह से रख के इसके ऊपर इसको पट्टी को अच्छी तरह से सेट करके बिल्कुल यहाँ किनारे पे सिलाई लगा लूँगी। तो यहाँ पे आप देखिए ऊपर वाली पट्टी को भी और नीचे वाली पट्टी को इकट्ठी यहाँ पे सिलाई लग गई है क्योंकि मैंने इनको इकट्ठा प्रेस किया था बिल्कुल एक जैसा, तब यहाँ पे अटैच किया था। तो अब यहाँ पे ये वाली जो पट्टी की ये वाली साइड है, इस साइड पे बिल्कुल किनारे किनारे पे सिलाई लगा लूँगी। तो यहाँ पे आप देखिए मैंने नीचे बॉटम पे ये डिज़ाइन बना लिया है। अब इस डिज़ाइन को मैंने नीचे ट्राउज़र के बॉटम पे अटैच करना है। तो इस तरह से मैं अपने ट्राउज़र के poncha को खुला करूँगी और उसके ऊपर अच्छी तरह से सेट करूँगी। नीचे मैंने वैसे भी poncha की फोल्डिंग के लिए कोई एक्स्ट्रा कपड़ा नहीं लिया था। अगर मैं इसके नीचे से पेपर निकाल के एक्स्ट्रा कपड़ा भी कटिंग कर दूँगी। अगर आप इसके नीचे से एक्स्ट्रा कपड़ा कटिंग नहीं करना चाहते तो पहले आप इसको के नीचे से पेपर निकाल लें। निकालने के बाद आप इसको यहाँ पे स्टिच करके सिंपल इसके ऊपर आप बॉर्डर अटैच कर लें। मगर मैं इसके नीचे से एक्स्ट्रा जो फैब्रिक है उसको काटूंगी। इस तरह से ये वाला जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसको मैं काट दूंगी। अगर आप काटना नहीं चाहते तो आप इस फैब्रिक को ऐसे ही रहने दें और ऊपर यहाँ पे मैं मैरून कलर की सिंपल पट्टी लूँगी जिसकी चौड़ाई मैंने एक इंच ली है। इसको फोल्ड करके इसके ऊपर अटैच कर दूँगी यहाँ पे।
तो यहाँ पे इस तरह से इस पट्टी को मैं एक साइड से पहले फोल्ड करूँगी और इसके एक किनारे पे सिलाई लगाऊंगी। अब यहाँ पे ये वाली जो साइड है, इस साइड से भी मैं इसको थोड़ा सा अंदर की साइड फोल्ड करके, आप अगर इसकी जगह पे सिलाई लगा लूँगी, अगर आप इसकी जगह पे कोई लेस वगैरह लगाना चाहते हैं तो आपकी अपनी चॉइस है, आप इसकी जगह पे कोई लेस भी लगा सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत लुक देगी। तो यहाँ पे आप देखें इसके नीचे से मैंने पेपर को रिमूव कर दिया, बहुत ही आसानी के साथ नीचे से पेपर रिमूव हो जाता है। तो मैंने पहले भी आपको बताया, अगर आप इसको इस तरह से खुला नहीं रखना चाहते तो मैंने इसके नीचे से एक्स्ट्रा फैब्रिक कटिंग कर लिया था, आप वो कटिंग ना करें, उसको इसके ऊपर ही पहले पेपर निकाल के स्टिच कर दें। अगर आप सिंपल रखना चाहते हैं तो सिंपल भी रख सकते हैं, इस तरह से बीड्स लगाना चाहते हैं बीड्स भी लगा सकते हैं, दोनों ही बहुत ही खूबसूरत लुक दे रहे हैं। दोनों में से जो आपको पसंद हो आप वो क्रिएट कर सकते हैं। इंशाल्लाह ये trouser design आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। पसंद आए तो इसको लाइक और चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।